मित्रों राधे राधे, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सबका कल्याण करेंगी।
मित्रों, दिवाली से जुड़ी तीन कथा एवं महत्व को जानेंगे।
इस कथा के बारे में जानने से पहले अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, हिंदू धर्म में दिवाली का विशेष महत्व है। इसे पूरे भारतवर्ष में बड़ी धूमधाम के साथ मनाया जाता है। यह त्यौहार धनतेरस से शुरू होता है और भैया दूज के दिन समाप्त होता है। दिवाली का त्यौहार अमावस्या तिथि के दिन मनाया जाता है। इस दिन शाम के समय लक्ष्मी पूजा का विशेष महत्व है। इस दिन संध्या और रात्रि के समय शुभ मुहूर्त में माँ लक्ष्मी, विघ्नहर्ता भगवान गणेश और माता सरस्वती की पूजा और आराधना की जाती है। पुराणों के अनुसार कार्तिक अमावस्या की अंधेरी रात में महालक्ष्मी स्वयं भूलोक पर आती हैं। इस दौरान जो घर हर प्रकार से स्वच्छ और प्रकाशवान होता है वहां अंश रूप में ठहर जाती हैं। इसलिए दिवाली पर साफ सफाई करके विधि विधान से पूजन करने से माता महालक्ष्मी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। मित्रों, दिवाली से जुड़ी एक बहुत ही प्रचलित कथा है जो कि भगवान राम के चौदह वर्ष के वनवास से लेकर लंका पर विजय प्राप्त तक की है। कथा को जानते हैं। मित्रों, कार्तिक अमावस्या के दिन भगवान श्री रामचंद्र जी चौदह वर्ष का वनवास काटकर और लंकापति रावण का नाश करके अयोध्या लौटे थे। इस दिन भगवान श्री रामचंद्र जी के अयोध्या आगमन की खुशी पर लोगों ने दीपदान, दीप जलाकर उत्सव मनाया था। तभी से दिवाली की शुरुआत हुई। एक अन्य कथा के अनुसार नरकासुर नामक राक्षस ने अपनी असुर शक्तियों से देवताओं और साधु संतों को परेशान कर दिया था। इस राक्षस ने साधु संतों की सोलह हजार स्त्रियों को बंदी बना लिया था। नरकासुर के बढ़ते अत्याचार से परेशान देवता और साधु संतों ने भगवान श्री कृष्ण से मदद की गुहार लगाई।
इसके बाद भगवान श्री कृष्ण ने कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को नरकासुर का वध करके देवता व संतों को उसके आतंक से मुक्ति दिलाई। साथ ही सोलह हजार स्त्रियों को कैद से मुक्त कराया। इसी खुशी में दूसरे दिन यानी कार्तिक मास की अमावस्या तिथि को लोगों ने अपने घरों में दीप जलाए। तभी से ये नरक चतुर्दशी और दिवाली का त्यौहार मनाया जाने लगा। इसके अलावा दिवाली को लेकर और भी पौराणिक कथाएं सुनने को मिलती हैं। धार्मिक मान्यता है कि इस दिन भगवान विष्णु ने राजा बलि को पाताल लोक का स्वामी बनाया था और इंद्र ने स्वर्ग को सुरक्षित पाकर खुशी से दिवाली मनाई थी। इसी दिन समुद्र मंथन के दौरान क्षीर सागर से लक्ष्मी जी प्रकट हुई थी और उन्होंने भगवान विष्णु को पति के रूप में स्वीकार किया था।